हेलो गाइस, हम बात करने वाले हैं जीएमआर एयरपोर्ट इस कंपनी के बारे में। इस कंपनी का quarter three F Y twenty three का रिजल्ट आ चुका है सामने। कैसा रहा इस कंपनी का रिजल्ट और क्या इस कंपनी ने डिविडेंड दिया है कि नहीं, इसी के बारे में डिस्कशन करेंगे। तो वीडियो को ज़रूर से एंड तक देखते रहना। जीएमआर एयरपोर्ट या जीएमआर इंफ्रास्ट्रक्चर की बात करें तो इस कंपनी का क्वार्टर थ्री का रिजल्ट आप लोगों के सामने प्रेजेंटेड है, कंसोलिडेटेड रिजल्ट है, सारी अमाउंट से वो करोड़ में बताई गई है। क्वार्टर एंड क्वार्टर बेस के ऊपर रिजल्ट को कंपेयर करेंगे, ये इस क्वार्टर का रिजल्ट है, ये पिछले क्वार्टर का रिजल्ट है, ये पिछले साल सेम क्वार्टर का रिजल्ट है, ठीक है। कंपनी की इनकम के साथ शुरुआत करता है तो revenue from operation and other income को मिलाकर कंपनी का टोटल इनकम इस क्वार्टर के अंदर one thousand nine hundred twenty seven point nine crore rupees का कंपनी का टोटल इनकम है। क्वार्टर एंड क्वार्टर बेस के ऊपर और पिछले साल सेम क्वार्टर के मुकाबले कंपनी की इनकम में लगातार बढ़ोतरी होती हुई नजर आ जाती है। बाकी इस कंपनी के एक्सपेंस की बात करें तो रेवेन्यू यहाँ पर जो रेवेन्यू शेयर पेड, उसके साथ साथ अलग अलग यहाँ पर cost of material, purchase of stock in trade, वो सारी चीज़ों को मिला ले तो कंपनी का टोटल एक्सपेंस यहाँ पर two two thousand ninety four point seventy one crore rupees का देखने को मिलता है। जिस प्रकार से कंपनी की इनकम बढ़ी है वैसे वैसे करके कंपनी के एक्सपेंस भी बढ़ते हुए नजर आ जाता है। बाकी इस कंपनी के नेट प्रॉफिट बिफोर टैक्स आप लोग देखने जाओ तो यार कंपनी ने टैक्स एंड एक्सपेंस आइटम काटने के पहले कंपनी ने लॉस जनरेट किया है one hundred sixty seven point fifty two crore rupees का कंपनी लॉस जनरेट करी है। और कंपनी का पिछले साल के अंदर कंपनी प्रॉफिट जनरेट करी थी, इस बार लॉस जनरेट किया है, ठीक है। अभी यहाँ पर नेट प्रॉफिट आप लोग देखने जाओगे तो यार इस चीज़ के अंदर एक्सपेंशनल आइटम ऐड होने की वजह से कंपनी का जो नेट प्रॉफिट है वो यहाँ पर से बहुत ज़्यादा इंक्रीज हो चुका है। मतलब इस कंपनी ने यहाँ पर से एक्चुअल में प्रॉफिट जनरेट करना स्टार्ट कर दिया, ठीक है। कंपनी ने one hundred four point eighty two crore रुपये का नेट प्रॉफिट जनरेट किया है, जो क्वार्टर एंड क्वार्टर बेस के ऊपर और पिछले साल सेम क्वार्टर के मुकाबले बढ़ता हुआ नजर आ जाता है। बाकी इस कंपनी का यहाँ पर आप लोग अर्निंग पर शेयर ईपीएस की बात करें तो यार अर्निंग पर शेयर इस क्वार्टर के अंदर देखने को मिलता है ट्वेंटी एट रुपीज़ के आसपास का, जो क्वार्टर एंड क्वार्टर बेस के ऊपर और पिछले साल सेम क्वार्टर के मुकाबले कम होता हुआ नजर आ जाता है। ओवरऑल यहाँ पर मैं अपनी तरफ से बोलूँ तो देखो ओवरऑल इस कंपनी का रिजल्ट बहुत ही ज़्यादा आप लोग बोल सकते हो बहुत ज़्यादा वॉलेटाइल है और इस कंपनी का रिजल्ट आने वाले समय में बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब हो सकता है, क्योंकि अदानी बहुत ही ज़्यादा एग्रेसिवली एयरपोर्ट सेगमेंट के अंदर एंटर हो रहा है और उस ये जो इंडस्ट्री है ना उसके अंदर अदानी ग्रुप यहाँ पर से बहुत ज़्यादा बड़ा कब्जा जमा सकता है, ठीक है। तो मेरे को ऐसा लगता है जीएमआर एयरपोर्ट्स इस कंपनी के अंदर इन्वेस्टमेंट करने में कुछ खास फ़ायदा होगा नहीं, और इसीलिए मैं अपने व्यूअर्स एंड सब्सक्राइबर को यही चीज़ बोलूँगा, कंपनी से यहाँ पर थोड़ा दूर रहो तो ज़्यादा अच्छा है। देखो कंपनी ने अपने शेयर होल्डर्स को कुछ खास लॉस नहीं कमा कर दिया है, बाकी टाइम बहुत ज़्यादा वेस्ट करके दिया है। मतलब आप लोग देखने जाओगे तो यार कंपनी ने पिछले दो हज़ार मतलब पिछले आठ नौ महीने से कुछ भी रिटर्न नहीं कमा कर दिया, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। ऐसा होता है, बहुत बार ऐसा होता है कि यार पाँच पाँच साल तक कंपनियाँ कुछ खास रिटर्न नहीं कमा कर देती है और उसके बाद कंपनी के शेयर में अचानक से बहुत ज़्यादा तेज़ी आती है, ठीक है। पर इसमें क्या दिक्कत है पता है, आप लोग मैक्सिमम चार्ट पैटर्न दिखा देखोगे तो आप लोगों को समझ में आएगा। तो यार कंपनी के शेयर में है ना बहुत ही ज़्यादा पहले भी इन्हीं लेवल्स के आसपास कंपनी का शेयर ट्रेड हुआ करता था और इन्हीं लेवल्स के आसपास से यहाँ पर कंपनी का शेयर उतार चढ़ाव दिखा रहा है। बस यहाँ पर यही रेंज के अंदर ट्रेड हो रहा है। देखो आप लोग देखने जाओगे तो पता चलेगा कंपनी का शेयर लिस्ट हुआ, तेज़ी दिखाई और यही रेंज के अंदर बल्कि इससे नीचे के रेंज के अंदर ट्रेड हुआ करता था, ठीक है। तो मेरे को ऐसा लगता है कि यार ये कंपनी है ना आपका टाइम खा रहा है और कुछ खास प्रॉफिट मिलेगा नहीं। तो इन्वेस्टेड हो, होल्ड रख सकते हो, प्रॉफिट में हो तो प्रॉफिट को बुक करके निकल जाओ और दूसरी कंपनी के अंदर इन्वेस्टमेंट करो। बाकी इस कंपनी के अंदर इन्वेस्टेड नहीं हो तो मेरी तो यही सलाह है कि आप लोग इस कंपनी के अंदर आप लोगों को यहाँ पर क्या करना चाहिए, लॉन्ग टर्म के अंदर यहाँ पर पैसा बिल्कुल भी नहीं लगाना चाहिए। शॉर्ट टर्म में पैसा बन रहा है उससे निकल जाओ, ठीक है। बाकी यार आप लोग इन्वेस्टेड हो और लॉस में हो तो यार इस कंपनी के अंदर दो पाँच परसेंट का लॉस हो रहा है तो यार स्टॉप लॉस लेकर इस कंपनी से निकल जाओ। बाकी यार आने वाले समय में इकतालीस रुपये, चौवालीस रुपये या पचास रुपये के करीब कंपनी का शेयर आता है तो इस कंपनी के अंदर जो भी प्रॉफिट मिल रहा है थोड़ा बहुत प्रॉफिट लेकर निकल जाना, ठीक है। बाकी यार नीचे के लेवल्स के ऊपर खरीदारी करने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। तो बस आज के लिए इतना ही। गुड बाय, लव, गुड बाय, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Good bye.